अबस्कार दोस्तो आज हम आपको कब्ज के लिए बहुत अच्छी और दी बताएंगे उसके लिए आपको लेना क्या है जिनको भी कब्ज भ्हंकर से भ्हंकर है पेट साफ नहीं होता है चार-चार दिन हो जाते हैं, पांच-पांच दिन हो जाते हैं, किसी-किसी को तो हपता भर भी हो जाता है, पेट ही साफ नहीं होता है, तो उनको पेट साफ करने के लिए आखिर इन चीजों का इस्तमाल करना चाहिए, जिससे एक बार में ही पेट पूरी तरीके से साफ हो यह सज्जी खार है इसे पापड़ खार के नाम से भी जाना जाता है यह देख लिए आप यह वाइट कलर का है सपेद रंग का है और यह दूसरे रंग में भी आता है थोड़ा सा मट मेले से रंग का और इसके साथ ही आपको लेना है यह गुड़ यह देखो मेरे पास पुरान इस चीज का आपको ध्यान मतना है दोनों की बरावर कॉंटिटी लेनी है यह आपने सज्जिखार लिया इसको जो है आप ऐसे बरतन में डालिए जिससे आसानी से आप दोनों को अच्छी तरह से मिला सकें तो मैंने यह एक अपना देशी आयरवेदिक जिसमें दवाई तयार क दोन जाएं और इसे मिलाने के बाद आपको मतर की आकार की गोलिया बनानी है अ कि पहले यह से अच्छी तरह से पीश लेते हैं और पिलीलिया बनाएंगे पिर बताएंगे कि आपको इससे कैसे खाना है जो इसका तीन दिन तक लगातार खाली पेट उपयूग करता है तो उ पीट से संब्द नित सभी समस्यें ठीक हो जाती है और कब्ज की जो सिकायत है वह पूरी तरीके से ठीक हो जाती है एक बार में ही पूरी तरीके से फ्रैस हो जाते है अब इसे थोड़े देर जो है इसी तरह से अच्छी तरह से पीछने के बाद जब अच्छी तरह से मिल जाए दोनों चीजे तो इसको यह है एक अपने बर्तन में निकाल लेना बर्तन में निकाल ले के बाद इसे मटर के अकार के बरावर की छोटी छोटी गोलिया बनानी है आपको पर यह गोलिया बना के रख लीजिए आप इसके अराम से गोलिया बनाईए जरूरी नहीं है कि एकदम गोलियो गोलिया होनी चीए पर होनी चीए मटर के अकार के बरावर आप देखिए साइज इस तरह से गोलिया बना बना के आप रख लीजिए अब इन गोलियों को खाना कैसा है रोज सुवै को एक गोली जिनको कम समस्या है उनको एक गोली सुवै को लेनी है गुन गुने पानी से जिनको बहुत ज़्यादा समस्या है वे दो गोली ले सकते हैं इसकी बिलकुश सुवै खाली पेट गुर्गो ने पानी से पैसी तरह से आप गोली बना के रख लें लगातार तीन दिन तक ले लेने आप तीन दिन लगातार लेने में आपके जितने भी एक कमज की सिकायत है यह पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी पेट एकदम से साफ हो और था कि सारी गंदगी है आपकी पेट से साफ हो जाएगी ऄगको कुर्फ इस तरह से यह गोलिए बनाकर रख लेनी हैं यह इन की जो है गोलिया बनाके रख लिए मैंने आठ गोलिया बनाके रख लिए अगर एक गोली एक दिन में इस्तवाल की जाए तो आठ दिन तक अराम से चलेगी दो गोली रोज लेते हो तो आपके अराम से चार दिन चलेंगी और इसे गुंगुले पानी से रोज सुबह खाली पेट लीजिए बहुत आसान है इसे बनाना सर्जी खार बजार में आसानी से मिल जाता है आप इसे लेका आईए गुड़ में मिलाईए गोली बनाके और खाईए तो वीडियो आपका मेरा कैसा लगा है उसके बारे में आप मुझे जानकारी देना हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब आरवेट साला आरवेट की पाड़ साला नमस्कार और आगया ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें